अश्लील फिल्म के संबंध में फरवरी दो हज़ार बीस में केस दर्ज होने के चार महीने बाद अभिनेत्री shilpa shetty के कारोबारी पति raj kundra की मुश्किलें बढ़ती चली जा रही हैं। मुंबई के संयुक्त पुलिस आयुक्त मिलिंद भांबरे ने बताया कि नवोदित अभिनेत्रियों को वेब सीरीज में अच्छे ब्रेक का प्रलोभन देकर उन्हें ऑडिशन के लिए बुलाया जाता था, जहां उन्हें अश्लील दृश्य करने के लिए बाध्य किया जाता था। नई महिला कलाकार वेब सीरीज या शॉर्ट फिल्म में अच्छा ब्रेक पाने के चक्कर में इस रैकेट में फंस जाती। राज की गिरफ्तारी के बाद अभिनेत्री मॉडल सागरिका सोना सुमन का एक इंटरव्यू सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, जिसमें उन्होंने खुलासा किया है कि उन्हें भी ऑडिशन के नाम पर अश्लील ऑडिशन का ऑफर मिला था, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। वहीं अभिनेत्री शालिनी चोपड़ा और पूनम पांडे पुलिस में अपना बयान पहले ही दर्ज करा चुकी। कहा जा रहा है कि raj kundra इस अश्लील कंटेंट को बेचकर करोड़ों रुपए कमा रहा था, जबकि उसके जाल में फंसने वाली महिला कलाकारों को मात्र आठ से दस हजार रुपए ही मिलते थे। पुलिस ने पहले विमानी कंपनी के इंडिया हेड उमेश कामत को गिरफ्तार किया था। उससे पूछताछ के बाद raj kundra की गिरफ्तारी हुई। raj kundra इस काले धंधे से लाखों करोड़ों की कमाई कर रहा था, जबकि फिल्म में काम करने वाली लड़कियों को महज कुछ रुपए देकर चलता कर देता था। raj kundra की Vivaan gaming private limited company का लंदन की कैनरिन नामक कंपनी से टाई अप है। कैनरिन कंपनी raj kundra के जीजा की है। इस कंपनी का हॉट शॉट ऐप भी है, जिसे गूगल और एप्पल के जरिए डाउनलोड किया जा सकता है। हालांकि पॉर्न फिल्म का प्रसारण होने के कारण साल दो हज़ार बीस में गूगल और एप्पल कंपनी ने हॉट शॉट ऐप को हटा दिया था। पुलिस ने बताया कि ये अलग अलग ऐप थे जिस पर इसकी सामग्री बेची जाती। हर रोज लाखों की कमाई हो रही थी। चैट के अनुसार कुंद्रा ऐप लाइव शो के माध्यम से रोजाना एक दशमलव पचासी लाख रुपए और फिल्मों के जरिए चार दशमलव तिरपन लाख रुपए रोज कमा रहा था। हॉट शॉट ऐप पर बीस लाख ग्राहक थे। जैसा कि सभी जानते हैं कि shilpa shetty एक खुद बड़ी अभिनेत्री रह चुकी हैं, तो इस नाते तमाम नई अभिनेत्रियां raj kundra के संपर्क में आ जाती थी और raj kundra उनसे अश्लील फिल्में बनवाकर उनसे मोटी कमाई कर रहा था। तो सबसे बड़ा सवाल उठता है कि क्या shilpa shetty को इस बारे में नहीं मालूम था कि उनके पति क्या कर रहे थे? कुछ अभिनेत्रियों ने इस पूरे मामले पर shilpa shetty की गिरफ्तारी की भी मांग की है। तो क्या आने वाले वक्त में shilpa shetty की भी गिरफ्तारी हो जाएगी? क्योंकि ऐसा मुश्किल है कि पति इतनी बड़ी पॉर्न इंडस्ट्री चला रहा हो और shilpa shetty को पता भी ना हो।
shilpa shetty और raj kundra के तमाम टिकटॉक वीडियो सामने आए। टिकटॉक वीडियो बनाते बनाते raj kundra कब पॉर्न इंडस्ट्री में उतर गया उसे पता भी नहीं चला होगा। जब लाखों और करोड़ों की कमाई रोज हो रही हो तो इससे फर्क भी क्या पड़ता है इस तरह के बड़े इंडस्ट्रीज को। अब आने वाले वक्त में shilpa shetty के ऊपर भी गाज गिरने की संभावना है। ब्यूरो रिपोर्ट, आज की खबर।